नमस्कार दोस्तों, NAMASTE KYP YouTube channel में आपका स्वागत है। और आज की वीडियो में हम आप लोग को बताने जा रहे हैं कि Kabir Antyeshti Yojana का जो फॉर्म है वो कैसे आपको प्राप्त होगा। जैसे कि आप देख रहे थे कि किसी ने एक comment किया है और वो बता रहे हैं कि आप हमें Kabir Antyeshti Yojana का फॉर्म कैसे प्राप्त होगा इसके बारे में बताइए, क्योंकि आप पूरे इंटरनेट को सर्च कर लीजिए, पूरे गूगल बाबा को सर्च कर लीजिए, कहीं भी आपको Kabir Antyeshti Yojana का फॉर्म प्राप्त नहीं हो पाता है। तो आप कैसे Kabir Antyeshti Yojana का फॉर्म तैयार करेंगे और प्रिंट करके अपने आसपास में प्रोवाइड कर सकते हैं, इसके बारे में बताने वाले हैं। तो बने रहिए इस वीडियो में, चलते हैं वीडियो की अगली कड़ी में और पूरे डिटेल्स में आपको जानकारी देते हैं। तो जैसे कि आप देख रहे हैं कि हम यहाँ प्रखंड कार्यालय बैरिया पश्चिम चंपारण के नाम से एक फॉर्म तैयार किया है, वो Kabir Antyeshti Yojana का है। तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। तो इस तरीक़ा से आप अपना फॉर्म तैयार कर सकते हैं एम एस वर्ड में जा कर के, अगर हिंदी में टाइप करना आता है तो। इसके अलावा आप यहाँ देखेंगे लिखे हैं क्या, Kabir अंत्येष्टि अनुदान योजना अंतर्गत उपलब्ध कराए जाने वाली विवरणी। उसके बाद यहाँ नीचे में योजना का नाम लिखा गया है, यहाँ पर बताया गया है Kabir अंत्येष्टि अनुदान योजना। उसके बाद यहाँ लिखा गया है स्वीकृति आदेश पत्र। इतना लिखने के बाद नीचे में आप देखेंगे जो एक नंबर दे करके लिखा गया है मृतक का नाम, उसके बाद मृतक की आयु, उसके बाद नीचे देखेंगे तो तीन नंबर में मृतक के पिता या पति का नाम, उसके जस्ट फोर्थ नंबर में लाभार्थी का नाम, मतलब जो लाभ इसका लेने वाले हैं। उसके बाद लिंग, लिंग जो है इनका संबंध रखता है जो मृतक है उससे। उसके बाद श्रेणी, मतलब कौन से कैटेगरी में आते हैं। उसके बाद देखेंगे सात नंबर में मृत्यु की तिथि, कब इनका मृत्यु हुआ है। उसके बाद यहाँ बीपीएल नंबर लिखना होता है, तो बीपीएल नंबर हो या आपके पास अंत्योदय का नंबर हो, वो लिखना होता है। इसके अलावा नौ नंबर में आप देखेंगे तो यहाँ मोबाइल नंबर है। उसके बाद दस नंबर में मृतक का आधार नंबर देना होता है। उसके बाद गांव का नाम, पोस्ट। उसके बाद नीचे देखेंगे तो आपको यहाँ पे तेरह नंबर में वार्ड संख्या और चौदह में पंचायत आपको लिखना पड़ेगा। उसके जस्ट ही नीचे देखेंगे तो पंद्रह नंबर में कि वो शहरी क्षेत्र से बिलोंग करते हैं या ग्रामीण क्षेत्र से। उसके बाद आपको लिखना होगा प्रखंड। उसके बाद आपको मृत्यु का कारण बताना होगा कि किस कारण से मृत्यु हुआ है, साधारण मृत्यु हुई, हुआ है या किसी अन्य कारण से। उसके बाद यहाँ पंचायत खाता संख्या, तो यहाँ आपको लिखने की ज़रूरत नहीं रहता है। जब आप अपना पूरा डिटेल्स फॉर्म भर के देंगे तो पंचायत के मुखिया या पंचायत का जो सचिव होता है वो अपना खाता यहाँ पे भर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पे आईएफएससी कोड है, आपको ये भी भरने की ज़रूरत है नहीं है, लेकिन फॉर्म तैयार करते समय आपको ये लिखना होगा। उसके बाद पंचायत सचिव का नाम, आ, उसके बाद पंचायत सचिव के मोबाइल नंबर, उसके बाद यहाँ पे मृत्यु प्रमाण पत्र आपको आ, हाँ लिखना पड़ता है और उसका जीरोक्स लगाना पड़ता है। उसके बाद यहाँ पे पासबुक की छाया प्रति लिखना होगा। उसके बाद आपको यहाँ लिखना होगा कि आ, प्रखंड विकास पदाधिकारी का स्वीकृति पत्र की छाया प्रति। उसके बाद आपको पच्चीस नंबर में लिखना होगा कि क्या लाभुक को पैसा दिया जा चुका है, तो यहाँ पे वे भरते समय फॉर्म को हाँ या नहीं लिखते हैं। उसके बाद नीचे में आपको क्या करना होगा, लिखना होगा लाभार्थी का हस्ताक्षर, मुखिया का हस्ताक्षर, पंचायत सचिव का हस्ताक्षर, उसके बाद यहाँ प्रखंड विकास पदाधिकारी का हस्ताक्षर। इस तरीक़ा से आप लिख करके एक फॉर्म तैयार कर सकते हैं और कबीर अंत्येष्टि योजना के नाम से ये फॉर्म तैयार हो जाएगा। उसके बाद इसका प्रिंट आउट निकाल करके या पीडीएफ बना करके रख करके आप वहाँ पे आसपास में बेच सकते हैं या आप प्रोवाइड कर सकते हैं अपने ग्राहक को। तो इस तरीक़े से आप तैयार कर सकते हैं। बाकी देखेंगे तो इधर मेरा जो है अपना दुकान का जो है प्रचार यहाँ पे डाले हुए हैं कि मेरा मुद्रक मेरे द्वारा यह छापा जाता है और बेचा जाता है। इस तरीके से आप अपने नाम से भी तैयार कर सकते हैं और पूरा फॉर्म इस तरीके से बना सकते हैं। जो डिटेल्स दिया है बस इतना ही डिटेल्स आपको टाइप करके निकालना होता है। तो आशा है कि इस वीडियो के माध्यम से आप समझ गए होंगे कि कैसे आप कबीर अंत्येष्टि योजना का फॉर्म तैयार कर सकते हैं और अपने आसपास में और अपने ग्राहक को कैसे उपलब्ध करा सकते हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।